नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सुमन। planet history पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो ncert history के चैप्टर सेवन को हम पढ़ रहे थे। चैप्टर का नाम है changing cultural traditions. Part two पर हम पहुँच गए हैं। तो पार्ट टू को हम शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरी वीडियोस को। तो ये सारी की सारी फर्स्ट पार्ट में हम ये सारी स्लाइड्स देख चुके हैं। अब हम सेकंड पार्ट में रोल ऑफ यूनिवर्सिटीज से शुरू करते हैं। चलिए यूनिवर्सिटी में चलते हैं। इटालियन टाउन्स की यूनिवर्सिटीज क्या कर रही थी, ठीक है। In Europe earlier universities were established in Italian towns. Europe में सबसे पहली यूनिवर्सिटीज इटली के शहरों में बननी शुरू हुई थी। सबसे पहली यूनिवर्सिटीज में पदुआ यूनिवर्सिटी और बोलोग्ना की यूनिवर्सिटी फेमस है। ये देखिए पदुआ की university, university of Padua. Centres of legal studies from eleventh century, eleventh century से हुई थी, जो ज़्यादातर ये यूनिवर्सिटीज़ थी शुरुआती, ये लीगल स्टडीज़ की सेंटर्स थी। लीगल स्टडीज़ की क्यों थी? क्योंकि ग्रोइंग डिमांड थी लॉयर और नोटरीज की, किसके लिए? ताकि रूल्स को लिखे, इंटरप्रेट करे, लोगों को समझाए, कॉन्ट्रैक्ट्स को राइट करे, रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए उनकी ज़रूरत होती थी। और इनकी ज़रूरत किसके लिए होती थी? इंक्रीजिंग ट्रेड एंड कॉमर्स। अब ट्रेड और कॉमर्स इतना बढ़ गया था तो कानूनी कार्यवाही, ताकि आपस में लोगों के बीच मत प्रॉब्लम्स ना हो, तो वो जो कानूनी कार्रवाई, उनके रूल्स क्या होने चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट्स आपस में क्या साइन करने हैं, इनके लिए इनकी ज़रूरत पड़ती थी लॉयर्स की। तो उनको भी कैसा कानून है, कैसे काम करेगा, उनको लिए भी उनको पढ़ाई की ज़रूरत है, उनके लिए यूनिवर्सिटीज़ बनाई गई थी, ठीक है। There was the change in emphasis and law became a popular subject of study. और ये बहुत ही शुरुआती था इन सब चीज़ों का दौर, तो बहुत ही पॉपुलर सब्जेक्ट बन गया था लॉ, और जो पढ़ते थे उनकी बहुत रिस्पेक्ट की जाती थी। Francesco Petrarch represented this change and stressed the significance of deep reading of ancient authors. अब ये यूनिवर्सिटीज़ में जो पढ़ते थे बहुत टाइम तक तो ये चलता रहा, लेकिन उसके बाद एक और चेंज फ्रांसिस्को पेट्रार्क ने रिप्रेजेंट किया। उन्होंने कहा कि हम जो एंशिएंट ऑथर्स है उनको भी रीड करना चाहिए। एजुकेशनल प्रोग्राम उस पीरियड के जो थे वो स्टडी के माध्यम थे, और जिसमें कि सिर्फ रिलीजियस टीचिंग्स ही ज़रूरी नहीं थी। कि उससे पहले जो पढ़ाई होती थी, मतलब आप अपना बाइबल पढ़िए, रिलीजन जो रिलीजन से रिलेटेड सारे टेक्स्ट हैं उनको पढ़िए, वो माना जाता था पढ़ाई। लेकिन अब ये चेंज हो गया था, सिर्फ वो alone could not give much knowledge. The term humanist began to be applied in early 15th century for masters who could teach grammar, rhetoric, poetry, history and philosophy. Humanist जो टर्म थी फिफ्टीन सेंचुरी में शुरू की गई थी यूज़ करनी, और उन लोगों के लिए ह्यूमनिस्ट कौन होते थे उनके लिए यूज़ की, की जाती थी जो मास्टर्स हैं किस चीज़ के, टीच पढ़ाने के लिए ग्रामर पढ़ाते थे जो प्रोफेसर्स या वो होते थे। रिटोरिक पढ़ाते थे, पोइट्री पढ़ाते थे या लिखते थे, हिस्ट्री या पढ़ाते थे या फिलोसफी पढ़ाते थे या फिर उसको नई क्रिएट करते थे उनको, उनके मास्टर्स होते थे। लैटिन वर्ड ह्यूमैनिटास जो ह्यूमैनिटीज से जिससे डिराइव हुआ है, जो वर्ड ह्यूमैनिटास है, वो सबसे पहले एक लॉयर या ऐसे सीजर के द्वारा यूज़ किया गया था। किस टाइम पे? कंटेम्प्रेरी ऑफ जूलियस सीजर, मतलब रोमन एम्पायर में जो था उससे बहुत पहले भी ये यूज़ किया गया था। These subjects have no connection with religion. इनका धर्म के साथ या जो रिलीजियस थिंग्स हैं उनके साथ कोई भी कनेक्शन नहीं था। मतलब एजुकेशन जो थी यूनिवर्सिटीज़ में मिल रही थी वो अब स्पिरिचुअल नॉलेज उसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं थी। They were developed through discussions and debates of individuals. और अब ये जो बुक्स थी या पढ़ाई थी ये डेवलप कैसे हुई, क्यों, क्या पढ़ाया जा रहा है, तो आते कहाँ से था मटेरियल? ये डेवलप किया गया था सारा स्टडी मटेरियल डिस्कशंस के थ्रू और डिबेट्स के थ्रू। जितने भी इंडिविजुअल्स या मास्टर्स ये लोग होते थे, थिंकर्स, स्कॉलर्स जो नए डेवलप हुए थे, उन्होंने डिस्कशंस और डिबेट्स के थ्रू सारा का सारा चीज़ें डेवलप की थी। मतलब सब कुछ नया था, सब कुछ। अ, अभी है मिरांडोला एक ह्यूमनिस्ट है फ्लोरेंस के, वो डिबेट की इम्पोर्टेंस के बारे में लिखते हैं कि डिबेट से जो हम नॉलेज करते हैं उसका क्या इम्पोर्टेंस है। तो वो कहते हैं कि प्लेटो और एरिस्टोटल जो ग्रीक स्कॉलर्स थे पहले, ठीक है, वो नॉलेज को मतलब क्या मानते थे कि नॉलेज कहाँ से अटेन की जा सकती है, खुद को, खुद की खोज करने से। मतलब आप सारा का सारा ज्ञान आपके अंदर ही है, जैसे होता है ना कि ध्यान करो और आपको पूरा का पूरा नेचर आप का आपको नॉलेज मिल जाएगा। लेकिन ये कहते थे कि nothing is better than to attend and as often as possible the exercise of debate. लेकिन लोगों के साथ डिबेट करना और दूसरे लोगों के साथ अपने नॉलेज को शेयर करना, उनके साथ मिक्सअप करना और फिर एक निचोड़ निकालना, इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। तो इंसान को जैसे शरीर को खाना चाहिए, एक्सरसाइज चाहिए, वैसे माइंड को इसी तरीके की नॉलेज अगर उनको चाहिए, रेगुलर चाहिए है, तो उसके लिए आपको डिबेट्स करते रहना चाहिए, लोगों से मिलते रहना चाहिए और उनके आदान प्रदान अपने नॉलेज का उस डिबेट्स के थ्रू करते रहना चाहिए। These ideas influenced other universities also, especially in newly established universities in Florence, the hometown of Petrarch. Petrarch का hometown Florence था और इन जो यूनिवर्सिटी में पदुआ और इसमें बोलोग्ना में जो यहाँ पे शुरुआत हुई थी, उन्होंने फ्लोरेंस की जो नई नई यूनिवर्सिटी थी वहाँ के स्कॉलर्स को भी इन्फ्लुएंस किया। और फिफ्टीन सेंचुरी में फ्लोरेंस जो था वो ट्रेड का तो था ही फेमस, सिटी बहुत फ्लोरेंस सिटी थी, हमने जैसे पहले डिस्कस किया फ़र्स्ट पार्ट में, वो अब एजुकेशन का सेंटर भी बन गई थी और फ्लोरेंस बहुत ज़्यादा फ़ेमस हो गई थी। और दूसरा इसलिए पॉपुलर हुई थी Dante Alighieri a layman who wrote religious themes and Giotto an artist who painted life like portraits. वहाँ के स्कॉलर्स और पेंटर्स और ये सब चीज़ें थी वो बहुत ज़्यादा फ्लोरेंस से बिलोंग करते थे शुरुआती, तो उन्होंने भी फ्लोरेंस को और भी ज़्यादा फेमस बना दिया था, पॉपुलर बना दिया था। इनमें से दांते एलिगिरी रिलीजियस थीम्स लिखते थे और ग्योटो आर्टिस्ट थे जो बिल्कुल रियल जो लाइफ जैसी होती है वैसी पेंटिंग्स बनाते थे जो नेचर में दिखता है हमको सब कुछ। From then it developed as the most exciting intellectual city in Italy and centre of artistic creativity. Term Renaissance man is often used to describe a person with many interests and skills. Renaissance man उसे उस टाइम पे कहा जाता था जो सिर्फ एक चीज में महारत हासिल नहीं है बल्कि उसके बहुत सारे इंटरेस्ट और उसमें बहुत सारी स्किल्स है, मतलब मल्टी टैलेंटेड जो इंसान है। ठीक है, फ्लोरेंस का एक स्केच 1470 में ये बनाया था। Giotto's painting of child Jesus, Giotto की ये लाइफ लाइक पेंटिंग्स मतलब उस जो छोटे से जीसस चाइल्ड के रूप में दिखाए गए हैं आशीर्वाद देते हुए। A humanist view of history. अब आते हैं हिस्ट्री पे, मतलब थोड़ा सा हमने सोच के बारे में जब थिंकिंग के बारे में जो चेंज आए थे तो उसका हिस्ट्री पर भी क्या असर पड़ा था। जो ह्यूमनिस्ट थे thought that an age of darkness existed for centuries after the decline of Roman Empire, जिसे उन्होंने डार्क एज का नाम दिया था। रोमन एम्पायर का डिक्लाइन फिफ्थ सेंचुरी में हो गया था, उसके बाद से डार्क एज शुरू हो गई थी बहुत लंबे समय तक। स्कॉलर्स ने कहा कि फोर्टीन सेंचुरी के बाद नई एज शुरू हुई है, पीरियड ऑफ थाउजेंड ईयर्स, मतलब फिफ्थ सेंचुरी से फोर्टीन सेंचुरी यानी कि फोर्टीन सेंचुरी तक पूरा थाउजेंड ईयर्स का टाइम हो जाता है। तो ये एक मिलेनियम, जो जो पूरा लंबा पीरियड है, इन्होंने मेडिवियल पीरियड का नाम दिया। रोमन एम्पायर के फॉल होने से फिर फोर्टीन सेंचुरी तक ये जो पूरा बीच का पीरियड है, ये पूरा मेडिवल हिस्ट्री या मेडिवल पीरियड, मेडिवल एज, इस नाम से ह्यूमनिस्ट ने इस एज को डिस्क्राइब किया है। तो हिस्ट्री को फिर इन्होंने तीन पार्ट में कैसे डिवाइड किया था। मिडल एजेस कौन सी थी, जो मिडल एज यूरोप में जो मानी जाती है वो कौन सी थी, यूरोप के फॉल होने से फोर्टीन सेंचुरी तक, मतलब नई एज जब रेवोल्यूशन, साइंटिफिक रेवोल्यूशन शुरू हुए थे वहाँ तक, उसके बीच का सारा पीरियड मेडिवल पीरियड आता है। ठीक है, Middle Ages they said that religion और church control the minds of all man. अब ये जो मिडल एज थी इसमें रिलीजन और जो चर्च था, मतलब चर्च ने ही जो रिलीजन की धारणा बनाई थी, वो सब इंसान के लोगों के माइंड को कंट्रोल करता था। वो लोग ही बताते कि तुम्हें क्या करना है, क्या पहनना है, क्या तुम्हें सोचना है, अपने लाइफ में तुमको कैसे काम करना है, सब कुछ। All the learning of Greeks and Romans had been washed out.
उससे पहले की जो मतलब उससे पहले ऐसा नहीं था कि फ्यूडलिज्म से पहले कुछ भी नहीं था, लोग जंगलों में रहते थे, ऐसा कुछ नहीं था। रोमन बहुत बड़ा एम्पायर था और उस टाइम पे लर्निंग हमने जो रोमन एम्पायर के बारे में इसमें इलेवेंथ में एक चैप्टर आया, उसमें भी देखा था कि वो कितने अच्छे उनकी आर्टिस्टिक सारी की सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी। उनकी लर्निंग्स थी जो साइंटिफिक चीज़ें उनकी थी, वो भी लोग पढ़ते थे, वो सब का सब कुछ इन्होंने ख़त्म कर दिया था। The humanist termed the period from fifteen century as modern और उसके फिफ्टीन सेंचुरी के बाद की जो एज है, उसको ये मॉडर्न एज बोलते हैं। हम कहते हैं कि मॉडर्न एरा के लोग हैं हम। Modern historians were debating over labelling of an अब उस टाइम के जो ह्यूमनिस्ट थे, उन्होंने फिफ्टींथ के बाद की एज को मॉडर्न बोल दिया है। तो जो मॉडर्न हिस्टोरियंस है, यानी कि फिफ्टीन सेंचुरी के बाद जो हिस्टोरियंस आए हैं, वो इस पुरानी वाली एज को जो बोलते हैं कि डार्क एज, आपने किसी एज को इसीलिए बना दिया क्योंकि आपको नहीं लगा उस टाइम पे सब गलत हो रहा है, अच्छा नहीं हुआ था, ये आपको ऐसा लगता है, तो आपने उसको डार्क एज बना का नाम दे दिया, तो ऐसा गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ऐसा मॉडर्न हिस्टोरियंस का मानना है। Periodization used by humanist and by later scholars, लेकिन जो पीरियडाइज किया है, मतलब डिवाइड किया है अर्ली, मिडल और मॉडर्न हिस्ट्री को, वो अभी भी है। वो क्या है, फिफ्थ से फोर्टीन सेंचुरी, मतलब फिफ्थ जब रोमन एम्पायर खत्म हुआ था, फिफ्थ से फोर्टीन तक मिडल एजेस है। उस उस मिडल एजेस को भी तीन पार्ट में डिवाइड किया है। फिफ्थ से नाइन्थ को इन्होंने बिल्कुल ही डार्क एज बोला है, जो बिल्कुल फ्यूडलिज्म वाला पा, पार्ट था। नाइन्थ से eleventh century early middle ages है, जब सिटी, जो इटालियन सिटीज़ हैं वो ग्रो करनी शुरू हो गई थी, उनको इन्होंने अर्ली एजेस का नाम दिया है, मिडल, अर्ली मिडल एजेस का। और इलेवेंथ से फोर्टीन सेंचुरी जब ये इटली के शहरों से बाकी यूरोप में फैल गई थी, उस एज को लेटर मिडल एजेस। और फिर जब उसके बाद मॉडर्न पूरा सब कुछ जगह फैलकर फिर मॉडर्न एज शुरू हुई है, रेवोल्यूशंस और साइंटिफिक ट्रेड ये सब चीज़ बढ़ा है, उसके बाद से इन्होंने इस एज को मॉडर्न एज का नाम दे दिया। ठीक है, तो अब हम साइंस और फिलोसफी के बारे में बात करें, जो चेंज आए थे फोर्टीन सेंचुरी के बाद से, जो हम साइंस के बारे में चेंज बोलते हैं फिलोसफी में, वो क्या थे। और देखो, कोई भी चीज़ होती है उसका कॉज ज़रूर होता है, और उसमें सिर्फ एक ही कॉज नहीं होता है, उसमें उस चेंज को लाने में बहुत सारी चीज़ों का सपोर्ट भी होता है, किसी एक चीज़ से वो चेंज नहीं आती है। तो खाली यूरोपियंस ने अकेले ये चेंज नहीं किया है, उसमें कंट्रीब्यूशन एशिया का और अरब्स का भी था। ठीक है, तो उस कंट्रीब्यूशन के बारे में हम पढ़ते हैं। The monks were familiar with the works of Greek and Roman scholars from the Middle Ages, but they didn't let them get on to other people. अब ये जो मॉन्क्स थे उनको ग्रीक और रोमन स्कॉलर्स थे, जो रोमन एम्पायर के स्कॉलर्स थे, और ग्रीक, ग्रीक कौन थे?
जो ग्रेट किनको बोला जाता है? अलेक्जेंडर द ग्रेट हाँ तो वो ग्रीक्स थे। तो उन लोगों की जो जितने भी वर्क्स थे वो सारे के सारे मॉन्क्स को पता था मिडल एजेस से ही, लेकिन उन्होंने लोगों को नहीं बताया। किस लिए? अपने फ़ायदे के लिए, है ना? क्यों? अगर ये सब पता चलेगा तो लोग उनके हाथ से कंट्रोल सबका चला जाएगा। By fourteen century many scholars started to read the translation of Greek writers like Plato and Aristotle. Fourteen century के बाद से जो स्कॉलर्स थे, अब प्रिंटिंग वगैरह ये सब चीज़ें ज़्यादा हो गई थी और पढ़ना लिखना लोगों ने शुरू कर दिया था, तो उनके खुदाई वगैरह इन सब चीज़ों में और ग्रीक राइटर्स जो थे उनकी ट्रांसलेशन और पता चली थी। अब अरब के साथ उनका मतलब इस्लामिक वर्ल्ड के साथ उनका लेना देना ज़्यादा हो गया था कॉमन लोगों का। मतलब पहले तो सिर्फ राजा ही रखते थे ट्रेड वगैरह, अब ये कॉमन जो पीपल थे वो ट्रेड करने लग गए थे, उनका आना जाना हुआ तो अरब लोगों ने जो ग्रीक और उनके खुद के रोमन स्कॉलर्स थे उनका ट्रांसलेशंस करके रखा हुआ था अरब लोगों ने, वो अब इन लोगों को पता चला और उनको फिर उन्होंने पढ़ना शुरू किया। और उनमें से जो ग्रीक फिलोसोफर्स थे प्लेटो और एरिस्टोटल, जिनको अरबिक लोगों ने नाम चेंज करके, मतलब क्या है ना कि प्रोनाउंस नहीं कर पाते तो कुछ और नाम उनका आ जाता है, प्रोनाउंसिएशन लैंग्वेज और थोड़े से अलग होते हैं, इसलिए तो अरबिक लोगों ने प्लेटो को अफलातून कहते थे और एरिस्टोटल को अरस्तु कहते थे। उन्होंने जो उनके लिखे थे उनमें उनका ये नाम रखा था। They were translated and preserved by Arab translators. उन्होंने इनके वर्क को अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके रखा हुआ था अरब्स ने। Some Europeans read Greek works in Arabic translation. कुछ यूरोपियंस ने इन वर्क्स को पढ़ा जो अरबिक ट्रांसलेशन में मिले थे उनको अपने ग्रीक वर्क्स और रोमन वर्क्स जो भी थे। And the Greek translated Arabic and Persian scholars work in European language. और उसके बाद उन वर्क्स को उन्होंने यूरोपियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करना शुरू किया। यानी कि खुद के रोमन और ग्रीक जो काम थे उन्होंने बहुत पहले ग्रीक्स ने उनको ट्रांसलेट करके प्रिजर्व कर लिया था और अब उसी को फिर वापस यूरोपियन लोगों ने फिर से अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके लोगों तक पहुंचाया पुराना अपना सारा ज्ञान। इसलिए इसको renaissance को क्या बोलते हैं, रीबर्थ हो रहा था। मतलब सिर्फ आर्किटेक्चरल स्टाइल का रीबर्थ नहीं हो रहा था, उनकी पुरानी जो नॉलेज थी उसका भी रीबर्थ हो रहा था, इसलिए इसको renaissance नाम दिया गया था। These works were on natural science. अब ये क्या थे, पहले मतलब अगर पुराना ज्ञान है तो सारा धार्मिक ही होगा, रिलीजियस ही होगा, ऐसा नहीं था। वो किस चीज़ के वर्क थे, सारे के सारे नेचुरल साइंस के थे, मैथमेटिक्स के थे, एस्ट्रोनॉमी के थे, मेडिसिन के थे, केमिस्ट्री के थे, जो कि फ्यूडलिज्म के टाइम पे सब कुछ खत्म हो गया था। इसलिए ह्यूमनिस्ट ने उस एज को डार्क एज बोला था कि तुमने सब कुछ जो नेचुरल साइंस हमारा मैथमेटिक्स था सब कुछ खत्म कर दिया, हम हमारे पास कुछ भी नहीं छोड़ा था, इसलिए उसको डार्क एज ज़्यादा बोलते हैं। The Almagest of Ptolemy was the work of 140 CE. उसमें से एक ये वर्क है टॉलेमी द्वारा द्वारा लिखा गया अल्माजिस्ट एस्ट्रोनॉमी पर था 140 सीई का था ये, इतना पुराना था जो ग्रीक्स अरबिक लोगों ने प्रिजर्व करके रखा हुआ था। और इसका नाम इन्होंने अल्माजिस्ट रखा था। इससे अल जो वर्ड है वो अरबिक अल्फ़ाबेट का है, जो अरब कनेक्शन शो करता है, ग्रीक लैंग्वेज में था ये। और भी जो सिर्फ ट्रांसलेटेड वर्क से इन लोगों ने नहीं पढ़े थे, जो ओरिजिनल अरब्स की जो थी वो भी इन लोगों ने पढ़ी थी, सिर्फ ट्रांसलेटेड अपना वापस नहीं लिया था। उनमें से थे एक इब्न सीना, अविसेना लैटिन वर्ड में इनका नाम लिखा गया है, इब्न सीना इनका नाम था, अरब फिजिशियन और फिलोसोफर थे ये बुखारा के। और एक थे अल रजी, रजीस मतलब लैटिन लैंग्वेज में इनका ये नाम था। The author of medieval encyclopedia, मतलब मेडिवल टाइम के इंसाइक्लोपीडिया के ऑथर थे, ठीक है। वो considered as man of knowledge in Italian states. अब जो अरब लोगों के पास जो नॉलेज था, कुछ अरब लोगों के पास जो नॉलेज था वो उनका खुद का भी डेवलप किया हुआ था और उन्होंने कुछ एशियन कंट्रीज से भी लिया हुआ था, ठीक है। तो वो भी उन लोगों ने, यूरोपियन लोगों ने या फिर ग्रास्प किया उन लोगों से। इनमें से जो थे इब्न सीना और अल रजी को वो मैन ऑफ नॉलेज कंसिडर करते थे इटालियन स्टेट्स में कि बहुत ही बुद्धिमान लोग हैं ये। क्रिश्चियन थिंकर्स अडॉप्टेड, अब देखो ये सारे के सारे अरब के थ्रू क्यों आ रहे थे, क्योंकि तब तक आ, उन्होंने क्या था, कोलंबस तब तक इंडिया तक पहुँचा नहीं था, मतलब उनका डायरेक्ट जो कनेक्शन था इंडियन या या फिर एशिया के साथ वो नहीं था, उनका कनेक्शन ये अरब्स के थ्रू था या फिर मंगोल्स के थ्रू था, डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं था उनका। इसके लिए उनको जो भी चीज़ मिल रही थी वो मुस्लिम या फिर अरब वर्ल्ड के थ्रू मिल रही थी, ठीक है। Christian thinkers adopted the method of Arab philosophers of Spain. जो क्रिश्चियन थिंकर्स थे उन्होंने कौन सा मेथड अडॉप्ट किया, स्पेन के अलफ जो अरब फिलोसोफर्स थे उनका। इब्न रुश्द अविरोज, ये एक और नाम है, ये थे इब्न रुश्द जिनको अविरोज लैटिन में या स्पेन में लैंग्वेज में कहा जाता है, who tried to resolve the tension between philosophical knowledge and religious faith. अब ये क्या थिंकिंग क्रिश्चियन थिंकर्स ने अडॉप्ट की थी इनसे, इब्न रुश्द से, कि जो इंसान की खुद की फिलोसॉफिकल नॉलेज है और उसका रिलीजियस फेथ है वो अलग-अलग हो सकता है। अब इसका मतलब क्या है, रिलीजियस फेथ यानी कि मेरा रिलीजियस फेथ क्या है, मैं हिंदू हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं क्रिश्चियन हूँ, ये मेरा रिलीजियस फेथ है। लेकिन फिलोसॉफिकल जो नॉलेज है, मतलब आपकी जो नॉलेज है वो आप सिर्फ, ज़रूरी नहीं है कि मैं अपने ही रिलीजन से या अपने ही कल्चर से जो चीज़ें हैं उन्हीं को मानूँगी, मैं दूसरे से भी नॉलेज ले सकती हूँ। मैं हिंदू हिंदुइज्म सॉरी मतलब एशिया से या फिर अरब से, वहाँ के लोगों से भी नॉलेज ले सकती हूँ, वहाँ के लोगों के पास भी नॉलेज है, उसको ग्रेस्प करना चाहिए मुझे। मैं क्रिश्चियंस जो लोग बोलते हैं वो भी सही है, मुस्लिम जो बोलते हैं या हिंदू जो बोलते हैं, वो सब कुछ सही है, ठीक है? उनकी अपने भी एक्सपीरियंस हैं, अपने भी नॉलेज है। The European spelling of these individuals names made later generations think that they were Europeans. कुछ लोगों को बाद में लगा था कि ये जो चेंज है नाम में रजीज अविसेना एवेरोज कि ये यूरोपियन थे, ऐसा लोगों को शुरू में ऐसा लगा था बाद में। Schools at this time were only for boys artists and realism अब रियलिज्म renaissance के बाद रियलिज्म कैसे शुरू हुआ आर्टिस्ट की आर्ट में? Humanism was not only propagated through education but also by art, architecture and books. यह ह्यूमनिज्म जो था, मानवतावाद जो था, वो सिर्फ़ एजुकेशन के थ्रू प्रोपेगेट नहीं हुआ था, यूनिवर्सिटीज के थ्रू ही नहीं फैला था, ये आर्ट और आर्किटेक्चर और इनके थ्रू भी फैला था, बुक्स के through. The artist were inspired by studying the works of the past. अब पुराने जो पास्ट थे उनके वर्क्स को पढ़कर ये बहुत इंस्पायर हुए थे, ठीक है। The material remains including fragments of art we found on the ruins of ancient Rome and other deserted cities. और दूसरा, पुराने एंशिएंट रोम के रूइंस थे वो जब खुदाई करके आर्कियोलॉजिस्ट ने निकाले, उनसे उनको मिला कि आर्ट इस तरीके की भी पहले होती थी, उनसे उन्होंने और किस सीखा, नए डिजाइन्स देखे। Italian sculptures were influenced with perfectly proportioned male and female figures. और तो पहले जो उन्होंने देखे थे कि उनमें बहुत ही परफेक्टली मेल और फीमेल फिगर्स बनाई गई थी, उन्होंने जो रूइंस में से निकाला था। Donatello initiated the new ground with his life like statues. उनमें से सबसे शुरुआती दौर के जो स्कल्पचर्स थे उनमें थे डोनाटेलो, जिन्होंने बिल्कुल जो स्टैच्यूज थे रियल स्टैच्यूज लाइक बनाए थे। अब ये देखिए, ये फिलहाल अभी आपको ऐसे लगता है कि हो सकता है कि कुछ ना लगे, क्योंकि अभी तो और भी ज़्यादा चेंज आ चुका है ना इन सब चीज़ों में, लेकिन ये उस समय के लिए ये चीज़ें बहुत ही बड़ी बात थी कि एग्जैक्ट ह्यूमन लाइक स्टेच्यूज, वो जैसे पोज करके खड़े हैं, कैसे कपड़े पहने हैं, उनका हाथ पैर नाक सब कुछ एग्जैक्ट वैसा ही जैसे इंसान का होता है वैसा बनाया गया। स्टैच्यूज ऑफ हैबेकक डुओमो, ये डोनाटेलो के आर्ट वर्क्स हैं। Statues of Saint John the Baptist, Duomo di Siena. The artists were helped by the scientists by making accurate human figures. अब ये आर्टिस्ट को एक्यूरेट ह्यूमन फिगर्स बनवाने में या बनाने में साइंटिस्ट का या फिर इन डॉक्टर्स जो भी हैं, ये मेडिसिन के हैं, उनको बहुत ज़्यादा योगदान था। बोन स्ट्रक्चर क्योंकि उन्होंने स्टडी करना शुरू कर दिया था आर्टिस्ट ने लेबोरेटरीज में जाके। उनमें से एक जो प्रोफेसर थे मेडिसिन के, एंड्रेस वेसालियस, उन्होंने सबसे पहले ह्यूमन बॉडी को डिसेक्ट किया था, अच्छे से बनाया था कि उनकी बिगिनिंग ऑफ मॉडर्न फिजियोलॉजी की जिससे शुरुआत हुई थी कि ये देखिए कैसे मसल्स और जो बोन्स हैं उनका स्ट्रक्चर क्या होता है। Painters didn't get any old work, उनको कोई पुराने ऐसे ओल्डर वर्क्स तो उनके पास थे नहीं, तो उन्होंने बिल्कुल जैसा उनको दिख रहा था ऐसा रियलिस्टिकली पेंट करना शुरू कर दिया, जिसमें थ्री डायमेंशनल इफेक्ट्स भी डालते थे लाइट इफेक्ट की वजह से।
लाइट इफेक्ट यानी कि कहाँ से लाइट आ रही है, कहाँ शेडो पड़ रही है, तो उसकी वजह से थ्री डायमेंशन वाला इफेक्ट आ जाता है। ये देखिए एंड्रेस के ये जो उन्होंने बोन स्ट्रक्चर और मसल्स का जो स्ट्रक्चर बनाया था। The use of oil as a medium for painting, और एक नई चीज़ आ गई थी कि पेंटिंग्स में ऑयल का यूज़ होना शुरू हो गया था, जिससे कलर को एक नई रिचनेस मिली, पेंटिंग्स में और नई जान लगती थी, बिल्कुल वो रियल जैसा लगता था ऑयल की वजह से। अब सिंपल जो कलर है वो क्या है, टाइम के साथ ख़राब भी हो जाता है, फेड भी हो जाता है, लेकिन ऑयल है वो वैसे ही रहेगा। पेंटिंग ख़राब होती है उसको साफ कर दूँ गीले कपड़े से तो फिर से वैसे ही लग, लग, लगने लगी, बिल्कुल साफ सुथरी और बिल्कुल नई जैसी चमकदार, है ना। In the colours and design of costumes, जो इस पेंट इस टाइम की पेंटिंग्स के कलर्स है, डिज़ाइन है, कॉस्ट्यूम्स है, जो तरीका है, उनसे पता चलता है कि ये जो आर्ट था वो चाइनीज और पर्शियन आर्ट से इन्फ्लुएंस हुआ था, available to them by the Mongols. और कैसे उनको मंगोल्स के थ्रू उनको ये सारी चीज़ें पता चली थी, ठीक है। Use of anatomy, geometry and physics, anatomy, geometry और फिजिक्स के थ्रू भी उनको ये समझ में आया था, लॉजिक आया था कि ब्यूटीफुल, व्हाट इज ब्यूटीफुल, क्या सुंदरता नेचर में क्या है। क्रिएटेड अ क्वालिटी कॉल्ड रियलिज्म, जो रियलिज्म को नया जन्म दिया था कि रियल चीज़ें कैसी होती हैं, पेंटिंग्स में कैसे उनको रियलिस्टिकली चीज़ों को दिखाया जाएगा। Continued up to nineteen century, और ये नाइनटीन्थ सेंचुरी तक चला था। Art is embedded in nature. अब ड्यूरर क्या बोलते हैं कि आर्ट जो है ना वो नेचर के अंदर ही है, जिसने उसको देख लिया, एक्सेप्ट कर लिया, उसने उसको पा लिया। इमेजिनेशन इंसान को वो जो चीज़ें आर्ट नेचर में दिखती हैं एज इट इज़ वो अपने मेमोरी में सेव करता है, इमेजिन करता है, उनको याद रखता है और उसके बाद फिर सेम उसको उस नेचर की उसको लाइफ को बिल्कुल कॉपी कर देता है। मैं मानता हूँ कि वही एक अच्छा इंसान है, मतलब एक अच्छा पेंटर है। ड्यूरर ने इन्होंने ये पेंटेड की थी हैंड्स, प्रेइंग हैंड्स, ड्यूरर द्वारा praying hands, sorry, gives us a sense of Italian culture in the sixteen century, जो बिल्कुल एबिलिटी uh, जो इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस को दिखाते हैं कि इंसान बिल्कुल परफेक्शन को अचीव कर सकता है, ठीक है। Pieta by Michelangelo depicts Mary holding the body of Jesus. Same ऐसा सिर्फ पेंटिंग में नहीं, ऐसा रियलिस्टिकली चीज़ें स्कल्पचर्स में भी थी, मूर्तियां जो बनाते थे बड़े बड़े स्टैचूज, ये द पेता मिशेलेंजेलो ने बनाई थी। मदर मैरी ने अपने बेटे जीसस को होल्ड किया हुआ है उनकी बॉडी को। This self portrait is by Leonardo da Vinci. अब लियोनार्डो दा विंची ने अपना सेल्फ पोर्ट्रेट डिजाइन किया है और उनको बहुत सारी बोटनी, एनाटॉमी, मैथमेटिक्स और आर्ट में इंटरेस्ट था, मल्टी टैलेंटेड थे। Painted the Mona Lisa and the Last Supper, इन्होंने ये फेमस पेंटिंग्स बनाई हैं। उन्होंने उनका सपना था कि वो उड़ सकते थे, उन्होंने फ्लाइंग मशीन को डिज़ाइन किया था और अपने नाम को Leonardo da Vinci disciple experiment ऐसा वो साइन करते थे, ठीक है। तो ये वाला video थोड़ा लंबा हो गया है, इसको अब ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट ख़त्म, थर्ड पार्ट में हम फिर दोबारा मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर कुछ नहीं आता है समझ में प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं मुझे, मैं फिर से डिस्क्राइब करने की कोशिश करूँगी। मैं कैसी वीडियोस बनाती हूँ प्लीज़ कमेंट में बताइएगा मुझे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। बाय बाय, फिर मिलते हैं।